हेलो दोस्तों, कैसे हैं सब? मैं हिमांशु स्वागत करता हूं आप सबका आपके अपने चैनल COMIC WORLD पर। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं Raj comics में super commando Dhruv का अगला विशेषांक doosra dhruv। इंसान को कंट्रोल करता है उसका मस्तिष्क, और जो मस्तिष्क को कंट्रोल कर सके वो इंसान को कंट्रोल कर सकता है, उसे अपने इशारों पर नचा सकता है। ध्रुव जैसे इंसान के दिमाग को भी बदल कर बना सकता है एक doosra dhruv। शाबाश ध्रुव, मैंने चंडिका द्वारा तुझ पर अटैक इसलिए करवाया था ताकि मैं देख सकूं कि तू किसी की जान ले सकता है या नहीं। तू मेरे टेस्ट में पूरे नंबर लेकर पास हुआ है, अब तू बनेगा मेरा killer number one. Super commando Dhruv की जिंदगी का यह दिन भी आम दिनों जैसा ही है। मैंने तुमको और मुझे जोड़ने वाले पुल को जला दिया है ध्रुव, और अगर तुमने मेरा पीछा करने की कोशिश की तो चंडिका और उसकी जिंदगी के बीच की डोर को भी जला दूंगा। मैं चंडिका को जरूर बचाऊंगा, लेकिन तु, लेकिन तुझे मासूमों की जानों से खेलने के लिए आजाद नहीं घूमने दूंगा। ध्रुव की मोटरसाइकिल हवा में लहरा गई और रोबो की बाईं आंख चमक उठी। निशाना रस्सी थी, लेकिन मोटरसाइकिल की चमकती सतह रस्सी और किरण के बीच में आ गई। मोटरसाइकिल हवा में आधा रास्ता पार कर चुकी थी कि तभी आग की एक ऊंची लपेट मोटरसाइकिल के निचले हिस्से से जा टकराई। ध्रुव का शरीर तेजी से चट्टानों की तरफ गिरने लगा। सॉरी, आग पेट्रोल तक पहुंची और मोटरसाइकिल एक धमाके के साथ फट पड़ी। ध्रुव का शरीर तेजी से चट्टानों की तरफ गिरने लगा। ओह डैम इट, इससे कहा था कि ये काम खुद ना करे। नीचे गद्दा लगाओ, जाल लगाओ, अरे कुछ तो करो। गद्दे में ऊपर से गिरते जलते टुकड़ों ने आग लगा दी है। गद्दे का इस्तेमाल नहीं हो सकता। उफ, फिर कौन बचाएगा हमारे ध्रुव को? अब ध्रुव को बचाएगा खुद ध्रुव। अरे ये क्या चक्कर है, दो दो ध्रुव? चौके मत, चक्कर ये है। ओह थैंक्स ध्रुव, बिल्कुल सही वक्त पर आए तुम। मैंने तो तुमको अच्छी स्क्रिप्ट में, अपनी स्क्रिप्ट में कुछ बदलाव पर डिस्कस करने के लिए बुलाया था, लेकिन तुमने तो पूरा एक्शन सीन ही दे डाला और खुद एक्शन सीन देने की जिद कर बैठे सोलोमन खान की जान भी बचा ली। डायरेक्टर, तारीफ बाद में कीजिएगा डायरेक्टर धवन, अभी खतरा टला नहीं है। चंडिका का रोल करने वाली एक्ट्रेस अभी भी रस्सी से लटकी हुई है और आग रस्सी तक पहुंच चुकी है। मैं अभी तुमको उतारता हूं, घबराना मत। स्टार लाइन लकड़ी के खंभे से लिपटते ही अलग हो गई। ओह, लकड़ी जल चुकी है, यानी स्टार लाइन अटकाने की जगह नहीं बची है। और एक मिनट के अंदर अंदर उस लकड़ी को थामने वाली रस्सी टूट जाएगी। उसके गिरने के बाद उसको बचाना मुश्किल होगा। मुझे उसको रस्सी टूटने से पहले ही बचाना होगा। पर इतनी ऊंचाई पर मैं पहुंचूंगा कैसे? अरे हाँ, पहुंच जाऊंगा। आधे मिनट के अंदर अंदर ध्रुव टूटी मोटरसाइकिल के शॉक एब्जॉर्बर तोड़कर उनके स्प्रिंगों को निकाल भी चुका था और अपने पैरों में पैरों में मोड़कर अटका भी चुका था।
और अगला आधा मिनट बीतने से पहले ध्रुव इतनी गति पकड़ चुका था कि चंडिका तक पहुँच सके। लेकिन इतनी देर में रस्सी जल चुकी थी और चंडिका का शरीर चट्टानों की तरफ़ रवाना हो चुका था। ध्रुव के पास उस लड़की को सुरक्षित कैच कर पाने का सिर्फ़ एक ही मौका था और ध्रुव मौका गंवाने का आदि नहीं था, खासतौर से जब मौका सिर्फ़ एक ही हो। वाह तुमने वाकई कमाल कर दिखाया ध्रुव। ये काम तो मैं भी कर दिखाता। बस थोड़े से स्पेशल इफ़ेक्ट डालने पड़ते। <laughs> लोग मुझे सुपरस्टार कहते हैं ध्रुव, लेकिन मैं तो तुमको सुपरस्टार मानता हूँ। मैंने बहुत से रोल किए हैं, लेकिन तुम पर बनने वाली इस फ़िल्म में तुम्हारा रोल करने में जो मज़ा आ रहा है वो मुझे पहले कभी नहीं आया। तारीफ़ के लिए शुक्रिया सोलोमान। लेकिन ये तो बताओ कि तुमने मोटरसाइकिल वाला स्टंट खुद क्यों किया? यह काम तो स्टंटमैन का था, या स्पेशल इफ़ेक्ट की मदद से भी किया जा सकता था? यह इसकी जिद का नतीजा था ध्रुव। इसका कहना था कि जो काम ध्रुव कर सकता है, वह काम मैं भी कर सकता हूँ। अब नहीं कहूँगा। वैसे भी सोलोमन ने अपने फिल्मी कैरियर की शुरुआत एक स्टंटमैन के तौर पर ही की थी। ये खतरों से कभी नहीं घबराता, बल्कि उल्टा उनको चैलेंज समझता है। यार धवन, मैं ध्रुव का रोल कर रहा हूँ, कोई मज़ाक नहीं, कुछ तो रियलिटी आनी चाहिए ना। जब टांग तोड़वाओगे तब पूछूँगा। रियलिटी का मतलब। आओ ध्रुव, अब काम की बात करते हैं। ये हमारे स्क्रिप्ट राइटर टोनी बख्शी हैं। ये जानना चाहते हैं कि अगर ग्रैंड मास्टर रोबो ध्रुव पर लेजर बम छोड़े तो वाह हाउ हैंडसम. मेरा तो मन कर रहा है कि एक बार फिर ऊपर से कूद पड़ूं। ध्रुव अपने ऊपर बन रही फ़िल्म में व्यस्त था और राजनगर का मानसिक चिकित्सा केंद्र भी, जिसको आम भाषा में पागल खाना कहते हैं, आज चहल पहल से भरा हुआ था। इस खास समारोह में मैं डॉक्टर सोडावाला इस चिकित्सा केंद्र के डायरेक्टर की हैसियत से आप सभी न्यूरोलॉजिस्ट यानी मस्तिष्क विशेषज्ञों का स्वागत करता हूँ। आप सबको यहाँ पर बुलाने का कारण एक क्रांतिकारी आविष्कार है, जो आप सभी का काम बहुत आसान कर देगा। इस आविष्कार को मैंने अपने सहयोगियों के साथ डेवलप किया और इसको नाम दिया है न्यूरो गाइड और ये न्यूरो गाइड कोई बड़ी सी मशीन नहीं है, ये एक मामूली साइज़ वाला हेलमेट है, लेकिन इसके साइज़ पर मत जाइए, इसके काम को देखिए। ये अपने आप में एक संपूर्ण मशीन है, इसके दो हिस्से हैं। एक हिस्सा दिमाग को स्कैन करके उसके अंदर की खराबी का पता लगाता है और दूसरा हिस्सा उस खराबी को दूर कर देता है। यह इंसानी या पशु पशु मस्तिष्क के हर हिस्से के साथ छेड़छाड़ कर सकता है, नए न्यूरॉनों को पैदा कर सकता है और उन न्यूरॉनों के ज़रिए दिमागों के अलग अलग हिस्सों के बीच नए नए कनेक्शन पैदा कर सकता है। यह मशीन अभी टेस्टिंग स्टेज में है, लेकिन इसके टेस्ट पूरे होने के बाद इस दुनिया से पागलपन का नाम मिट जाएगा। हम किसी भी पागल के दिमाग की खराबी का आसानी से पता भी लगा लगा सकेंगे और उस खराबी को दूर भी कर सकेंगे। सबसे खास बात ये कि इसको मरीज़ के सिर पर नहीं लगाना है, ये डॉक्टरों के सिर पर पहनने के लिए है।
उसी वक्त, इसी वक्त मानसिक चिकित्सालय के दूसरे हिस्से में, जिस काम के लिए हम यहाँ पागल बनकर बंद हुए हैं, वह करने का वक्त आ गया है। यहाँ की सिक्योरिटी हमारे सेलों के पास से हटकर समारोह स्थल पर आए डॉक्टरों की सुरक्षा के लिए चली गई है। यहाँ पर सिर्फ़ एक गार्ड है। इसको रास्ते से हटाकर सेल से बाहर निकलना मामूली काम है। पहले बाहर निकलो बॉस, फिर बाकी का काम हम कर देंगे। अभी लो, बिजली की तार को पजामे की कमर में मैंने इसी दिन के लिए छुपा कर रखा हुआ था। और फिर गार्ड जी गार्ड जी, देखो ना, ये मरने में बहुत उल्ला कर रहा है। अरे, फिर लड़ने लगे। अभी बताता हूँ मैं तुम सबको इस इलेक्ट्रिक डंडे से। लेकिन नहीं, तुम मुझे पागल समझते हो। मैं दरवाज़ा खोलूँगा, अंदर आकर दो पागलों को रोकूँगा तो बाकी पागल बाहर भाग जाएँगे। मैं पहले और गार्डों को बुलाऊँगा और फिर दरवाज़ा, फिर खोलूँगा दरवाज़ा। दरवाज़ा हम खुद खोल लेंगे। तू हमको सिर्फ़ ये चाबियाँ दे दे और कुछ ही सेकंड्स के बाद अब क्या करना है बॉस? स्टेप नंबर दो, ये ले चाबियाँ और सभी पागलों के सेलों को खोल दे। आज़ाद कर दो पागलों को ताकि सिक्योरिटी गार्ड्स को समारोह स्थल छोड़कर इधर भाग कर आना पड़े। तब तक मैं अपनी गुप्त जगह से अपनी पोशाकें निकाल कर लाता हूँ। समारोह स्थल पर। अब मैं आपको इस न्यूरो गाइड की टेक्नोलॉजी समझाता हूँ। अरे, तुम लोग कहाँ जा रहे हो? कई पागल अपने सेल खोलकर आज़ाद हो गए हैं, दंगा फैल गया है, पर आप फ़ंक्शन जारी रखिए, हम स्थिति को संभाल लेंगे। समस्या गंभीर थी। ओ माय गॉड, सारे के सारे सेल खुल गए हैं। हम इतने सारे पागलों को एक साथ नहीं संभाल सकते। सारे गार्ड्स को बुलाओ। समारोह स्थल पर यह खबर पहुँचते देर नहीं लगी। अब हम यहाँ पर नहीं रोक सकते। आपका आविष्कार हम किसी और टाइम पर देखेंगे, डॉक्टर। अरे अरे, सुनिए तो घबराने की कोई बात नहीं है। यही तो मौका है न्यूरो गाइड की सही टेस्टिंग करने का। कोई सुन ही नहीं रहा, सभी भागते जा रहे हैं। खैर, भागने दो। मैं तो इस यंत्र की टेस्टिंग ज़रूर करूँगा। अभी बाहर जाकर पागलों की भीड़ को रोकता हूँ। ज़रूर रोकना, डॉक्टर। लेकिन पहले मुझको तो रोक लो। तुम तुम कौन हो? यहाँ तक कैसे आ गए? गार्डों ने तुमको रोका क्यों नहीं? गार्ड्स गार्ड्स! क्यों खामखा गला फाड़ रहे हो? अपना गला फाड़ने का शब्द कार्ड तुम मुझ पर छोड़ दो। वैसे भी सारे गार्ड्स उन पागलों को रोकने में व्यस्त है जिनको मैंने आज़ाद कर दिया है। तुम्हारी मदद को कोई नहीं आएगा। तुम्हारी मदद अगर कोई कर सकता है तो सिर्फ़ तुम खुद। यह न्यूरो गाइड मुझे दे दो और अपनी जान बचा लो। आ, समझा। जिसकी मुझे आशंका थी वही हो रहा है। यह न्यूरो गाइड गलत हाथों में पड़ने जा रहा है, पर मैं ऐसा नहीं होने दूँगा। मैं इसको तोड़ दूँगा। लेकिन तुमको काबू में करने के बाद अभी मैं तेरे दिमाग को स्कैन करके तुझे भेड़िए से मेमना बना दूँगा। ये ये आप क्या कर रहे हैं, सर? ये तुमने क्या किया? मुझे लगा कि वह इलेक्ट्रिक बेल्ट आपको मार डालेगा, बोल्ट आपको मार डालेगा। उफ, ज़मीन पर गिरने से न्यूरो गाइड में कुछ खराबी हो गई है। मैं इसको ठीक कर सकता हूँ, पर मुझे कुछ वक्त चाहिए। वह वक्त तुमको नहीं मिलेगा। आ!
हा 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 एक बार भी नहीं झेल पाया। अब न्यूरो गाइड मेरा है, सिर्फ़ मेरा। नहीं, तुम्हारे पास अगर कोई चीज़ होगी तो सिर्फ़ जेल की अंधेरी काल कोठरी। लाइट तो तुम खुद ही जला ही लोगे। super commando Dhruv, तुम यहाँ कैसे आ गए? राजनगर में इतनी बड़ी घटना घटे और ध्रुव को पता ना चले, ऐसा कभी हो ही नहीं सकता है। तूने मुझसे उलझकर मौत को दावत दी है। खत्म कर दो इसे। मैं तब तक उस चूहे से यंत्र छीन कर लाता हूँ, जो उसे लेकर भाग रहा है। उफ, मैं इसके पीछे नहीं जा सकता। मुझे यहाँ पर रुककर उन दोनों को काबू में करना ही होगा, वरना इनकी गोलियों से बेहोश डॉक्टर को खतरा हो सकता है। सबसे पहले गोलियों के बौछार को डॉक्टर के शरीर से दूर ले जाना होगा। अबे बचा के! ध्रुव गोलियों के बौछार को छकाता हुआ कुर्सियों की तरफ़ जा कूदा और गोलियों का रुख भी उधर ही मुड़ गया। यार, बॉस खुद तो आसान काम करने चला गया और हमको मुसीबत थमा गया। ध्रुव को रोके रहना जैसे ध्रुव को पट्टा पहनाकर चेन हमारे हाथ में दे गया हो। अरे कहाँ गया? अभी तो कुर्सियों के पीछे नज़र आया था। वह ज़रूर उस खुले दरवाजे से बाहर निकल गया है। चलो, भला टली। भला टली कहाँ? बाहर निकल कर को सीधा बॉस के पास जाएगा। चलो उसके पीछे। अरे, लाइटों को क्या हुआ? किसी ने स्विच ऑफ़ कर दिया है और यह काम ध्रुव का ही होगा, यानी वह हॉल के अंदर ही है, बाहर नहीं। वह रहा स्टेज पे। गोली बेतहाशा दगी और अंधेरे में चमक रहे ध्रुव के शरीर में छेद ही छेद होते चले गए। भून डालो इसे, इसको बॉस के पीछे जाने मत देना। ये गोलियाँ तो खा रहा है, लेकिन ना तो इसके बदन से खून निकल रहा है और ना ही ये गिर रहा है। ये कैसे संभव है? क्योंकि मैं तुम्हारे पीछे हूँ। तुम गोलियाँ मेरी उस प्रक्षेपित आकृति पर चला रहे हो जो स्लाइड प्रोजेक्टर के द्वारा प्रोजेक्शन बोर्ड पर दिखाई जा रही है। अंधेरे के कारण तुम मेरे चित्र में और मुझको फ़र्क महसूस नहीं कर पाए। सॉरी, मुझमें फ़र्क महसूस नहीं कर पाए। भला वो डायरेक्टर धवन का, जिसने मेरे मना करते करते भी फ़िल्म के रील के कुछ टुकड़े मुझे देखने को थमा दिए थे। अब डॉक्टर को सुरक्षित स्थान पर पहुंचाकर मुझे इस चलते फिरते जनरेटर की तलाश में जाना है। उन टुकड़ों में ध्रुव बने सोलोमन की तस्वीरें भी थी जिनको मैंने स्लाइड प्रोजेक्टर में डालकर दिखाया और ये दोनों मूर्ख बन गए। ध्रुव को जिसकी तलाश थी वो न्यूरो गाइड की तलाश में था। अरे असिस्टेंट डॉक्टर के बच्चे, तू क्या समझता है कि अगर तू मेंटेनेंस रूम में घुसकर दरवाज़ा अंदर से बंद कर लेगा तो शौकर तो उस तक पहुँच नहीं पाएगा? गलत फहमी है तेरी। अपने आप खोल दे दरवाज़ा, वरना मैं दरवाज़ा ही तोड़ दूँगा। असिस्टेंट डॉक्टर पार्थो के पास यह बकवास सुनने का वक्त नहीं था। कुछ देर और डायलॉग मारता रहा शौकर, ताकि तब तक मैं न्यूरो गाइड को ठीक करके तुझे शौक दे सकूँ। मैंने इसको डेवलप करने में डॉक्टर की मदद की है, इसलिए मैं इसको ठीक करना भी जानता हूँ और इसको इस्तेमाल करना भी जानता हूँ। बस, ये ठीक हो चुका है। अब मैं शौकर का दिमाग दुरुस्त करने के लिए तैयार हूँ। शौकर भी तेरी दूसरी दुनिया का टिकट काटने के लिए तैयार है। न्यूरो गाइड तेरे दिमाग को स्कैन कर रहा है। तुझे तेरे दिमाग का वह हिस्सा भी मिल गया है जो तुझे आपराधिक हरकतें करने पर मजबूर कर रहा है। मैं अभी न्यूरॉनों के द्वारा इस भाग का कनेक्शन तेरे दिमाग के धार्मिक हिस्से से जोड़ देता हूँ, फिर तू अपराधी से साधु बन जाएगा। आह!
पर मेरा अभी लंगोट बांधने का मन नहीं है। बिजली की गति स्कैनिंग करने की गति से ज़्यादा तेज थी। और उतनी ही तेज़ी से गति, उतनी ही तेज गति से लपके थे शॉकर के हाथ न्यूरो गाइड की तरफ़। लेकिन ध्रुव की गति उससे भी तेज थी। आह! मुझको पता था कि तुमको मेरे आदमी रोक नहीं पाएँगे, लेकिन मुझे ये उम्मीद नहीं थी कि तुम इतनी जल्दी आ जाओगे। खैर, इस बार तो नीरो गाइड कहीं जा नहीं सकता। इस बार मैं पहले तुझसे ही निपटता हूँ। कमाल है, इतने सारे कबाड़ों के बीच में से भी तू उछल उछल कर मेरी लहराती तरंगों से बच ले रहा है। तब तक कुछ ऐसा इंतज़ाम करना पड़ेगा कि तू मेरी इलेक्ट्रिक वेव से बच ना सके। जैसे इस लोहे की पट्टी में इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स दौड़ाकर इसको चुंबक बनाना और फिर इसको तुम्हारी तरफ़ फेंकना। अब चाहे तू लाख इधर उधर इधर उछल ले, लेकिन ये चुंबक अपने आप तेरी बेल्ट या ब्रेसलेट से जा चिपकेगा और फिर तेरी इलेक्ट्रिक शॉक वेव्स के और फिर मेरी इलेक्ट्रिक शॉक वेव्स के वार से ना तो इतना बड़ा निशाना बच पाएगा और ना ही तू। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को यही समाप्त करते हैं और मिलते हैं doosra dhruv के दूसरे भाग में अगले वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद।